जय हिंद, Future Of India और आप का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुल तीन कंपनियों के बारे में। एक का नाम है suzlon energy, जो इन दिनों काफ़ी चर्चा में है, इसके बारे में तफसील से बात होगी। इसके बेसिकली चर्चा के पीछे की वजह क्या है इसके बारे में, हालांकि ये अपडेट काफ़ी काम की है। और उसके बाद जो बात होगी TTML के बारे में, TTML यानी कि Tata teleservices कंपनी के बारे में, और उसके बाद लास्ट में जो बात होगी BCG कंपनी के बारे में। शुरुआत हम सुजलॉन से करेंगे। देखिए, सुजलॉन हम लोग जानते हैं कि ये बेसिकली विंड टर्बाइन और सोलर पैनल बनाने वाली कंपनी है। भारत में सबसे ज़्यादा विंड टर्बाइन यदि कोई कंपनी बनाती है तो suzlon energy ही बनाती है। इसको बारे में suzlon energy के बारे में कहा जाता है कि रिन्यूएबल एनर्जी से जुड़ी हुई चीज़ें बनाती है, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में काम करने वाली कंपनियाँ हैं। आपको समझना होगा कि भारत में सिर्फ suzlon energy ही नहीं है जो रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में दिनों काम कर रही है। सुजलॉन के अलावा भी आप देखेंगे तो अडानी पावर और टाटा पावर जैसी कंपनियां हैं इस रेस में। हालांकि जेपी पावर और रिलायंस पावर भी है, लेकिन सुजलॉन इन सब में सबसे नंबर वन पर आता है। वो इसलिए क्योंकि सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में यदि बात करें तो विंड टर्बाइन और सोलर पैनल बनाने का काम ये कंपनी करती है। अब देखिए, रिन्यूएबल एनर्जी जैसे आप जानते हैं कि ट्रेंडिंग सेक्टर है। ट्रेंडिंग सेक्टर कहने का मतलब कि जब कोई भी बड़े इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो जो ट्रेंडिंग सेक्टर होते हैं, जो चीज़ें चल रही होती है उसमें अपना पैसा लगाना चाहते हैं। तो अभी कमाल की खबर अपडेट निकल कर सामने ये आई है कि जो अमेजन इंडिया है वो तीन लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में जो कंपनियाँ काम करती हैं उनमें। तो जैसे मैंने बताया कि suzlon energy रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में सबसे ज़्यादा काम करती है। तो अभी ये स्पष्ट नहीं है कि अमेजन इंडिया तीन लाख करोड़ रुपए जो इन्वेस्टमेंट करेगा रिन्यूएबल एनर्जी में, वो सिर्फ suzlon energy में करेगा या suzlon energy के अलावा और भी जो तमाम कंपनियां हैं भारत में, जैसे मैंने आपको बताया जेपी पावर है, टाटा पावर और अडानी पावर है, इन सब में करेगा। देखिए, एक बात तो स्पष्ट है कि अमेजन इंडिया जो तीन लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेगा वो किसी एक कंपनी में नहीं करेगा। हालांकि रिन्यूएबल एनर्जी में ही तीन लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करना है तो जो टॉप फाइव कंपनियां देखेंगे आप रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी में काम करने वाले, तो सुजलॉन और जेपी पावर, टाटा पावर, अडानी पावर और पाँचवें नंबर पर रिलायंस पर आता रिलायंस पावर आता है। तो रिलायंस पावर की तो बात ही हटा दीजिए, बाकी के जो चार कंपनियाँ हैं उसमें अमेजन इंडिया अपने पाँच लाख सॉरी तीन लाख करोड़ रुपये का इन्वेस्टमेंट कर सकता है और उनमें जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ये कंपनी करेगी अमेजन इंडिया, वो suzlon energy में करेगी, ये बात मानकर चला जा रहा है। suzlon energy के प्रति सरकार की भी आ, कुछ suzlon energy पर सरकार की रहमो करम है कह सकते हैं। सरकार ने भी इसके लिए कुछ सोचा और उस पर इन्वेस्टमेंट करने की बात सरकार की तरफ से बात समय समय पर निकल कर सामने आती रहती है। तो suzlon energy से रिलेटेड ये एक अपडेट थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अब हम लोग बात करते हैं TTML के बारे में। देखिए, TTML का पूरा नाम होता है टाटा टेली सर्विसेज कंपनी। ये बेसिकली महाराष्ट्र बेस्ड कंपनी है और ये टेलीकॉम सेक्टर से बिलोंग करती है। इसका मार्केट कैप देखेंगे तो तकरीबन सोलह हज़ार दो सौ सोलह करोड़ रुपये इस कंपनी का मार्केट कैप है और अभी इसका share price चल रहा है तिरासी रुपये के आसपास। देखिए, इस कंपनी का फंडामेंटल कुछ खास बेहतर नहीं है। ज़्यादा ज़्यादातर आप देखेंगे तो ये स्टॉक अभी हाल फिलहाल में इसमें पाँच पाँच परसेंट का इन दिनों लोअर सर्किट लगते हुए दिख रहा है। इस कंपनी का बुक वैल्यू है तकरीबन पंचानवे रुपये माइनस में, यानी कि माइनस पंचानवे रुपया, और इसके ऊपर जो टोटल कर्जा है वो तकरीबन उन्नीस हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ रुपये है। और मार्केट कैप मैंने कितना बताया, सोलह हज़ार करोड़ रुपये, और इसके ऊपर कर्जा है उन्नीस हज़ार करोड़ रुपये, यानी कि जितना इस कंपनी का औकात है उससे अधिक इसके ऊपर कर्जा है। और बेसिकली ये लोन वगैरह लेने से इसके ऊपर कर्जा बढ़ा है। तो जो कंपनियाँ ज़्यादा लोन लेती हैं तो उनको उसका इंटरेस्ट भी पे करना होता है। तो ये कंपनी जब अपना इंटरेस्ट पे करती है तो ये इसके प्रॉफिट से ज़्यादा हो जाता है। तो सोचिए, जो कंपनी जितना कमा नहीं पाती उससे अधिक वो लोन इंटरेस्ट के रूप में पे कर देती है तो इस कंपनी की कमाई कहाँ से होगी। इसलिए आप इस तरह की कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से बचिए। यदि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आप सिर्फ प्रॉफिट बुक करने पर ध्यान दीजिए। अब बात करते हैं BCG के बारे में। जिससे देखिए BCG 2010 में बनी थी, उस समय इसका नाम था Lycos internet limited company. Basically internet provide करने वाली कंपनी है और इन दिनों तो ये डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज भी ऑनलाइन प्रोवाइड करती है और ये पूरे ग्लोबली स्तर पर डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज और इंटरनेट तथा सॉफ्टवेयर संबंधित ये काम कंपनी करती है। अब देखिए ये कंपनी जो है वर्तमान में देखेंगे तो 2018 में इसका नाम चेंज होने के बाद पड़ा है अभी BCG, जिसको हम लोग Brightcom group के नाम से जानते हैं। इसके बारे में अच्छी अपडेट ये है कि कंपनी के ऊपर फिलहाल तो कर्जा कुछ नहीं है और धीरे धीरे इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बढ़ रही है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी किसी कंपनी में बढ़ना अच्छा माना जाता है सामान्यतः। अब देखिए इस कंपनी के फंडामेंटल में भी सुधार होते हुए दिख रहा है, तो ओवरऑल हर एक प्रकार से इस कंपनी में बेहतर होते हुए दिख रहा है, क्योंकि पिछले कुछ क्वार्टर्स देखें तो कंपनी की कमाई के साथ साथ कंपनी के प्रॉफिट भी बढ़े हैं और इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भी धीरे धीरे, और सबसे बड़ी बात है कि जो विदेशी निवेशक होते हैं उनकी हिस्सेदारी इसमें बढ़ते हुए दिख रही है। इसलिए इस स्टॉक पर आप नज़र बना कर रखेंगे। हालांकि ये भी एक पेनी स्टॉक है तो ज़्यादा इसमें लालच नहीं करना है, आप उतना ही पैसा इसमें लगाइएगा जितना यदि डूब जाए तो आपको तनाव नहीं हो। तो बेसिकली suzlon energy, TTML और जैसे मैंने बताया BCG के बारे में यही मुख्य अपडेट थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। फिर भी मन में कोई कन्फ्यूजन है, सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।